आज हम मराठा राज्य संघ के बारे में पढ़ेंगे। मराठा राज्य संघ, मराठा राजवंश, सज्जन सिंह पांचवी पीढ़ी, फिर उसके बाद उग्रसेन। उग्रसेन के दो पुत्र हुए, एक कर्ण सिंह हुए, एक शुभंकरण हुए। इनके वंशज भोसले कहलाए शुभंकर जी के, और कर्ण सिंह के देवगिरी के यादव लाखूजी जाधव राव, ठीक है। इनकी पुत्री एक थी वो जीजाबाई। इनके भोसले बालाजी भोसले, मालेजी। उसके बाद कौन आया, देखिए इनकी पुत्री जीजाबाई। फिर इनका जो विवाह हुआ, ठीक है, इनके माता शिवाजी फर्स्ट की ये माता जी थी। इनका शाहजी भोसले से विवाह हुआ। इनके इनके दो पुत्र हुए, एक शिवाजी फर्स्ट और एक और एक इनका राजा, एक हुआ राजा राम जी, ठीक है। दो पुत्र, ठीक है, एक शिवाजी एक राजा राजा राम जी, ठीक है। लेकिन ये देखिए राजा राम जी की माता तुकाबाई मेह मेहते थी। इनका दो विवाह हुआ था शिवाजी का भोसले का, एक हुआ था जीजाबाई से, एक हुआ था तुकाबाई मोहिते से। इनके इनके लड़के कौन थे? शिवाजी फर्स्ट से, और राजा राम किसके थे? दूसरे लड़के जो भोसले के, ये तुकाबाई भोसले के, इनकी माता थी, राजा राम थे, ठीक। संभाजी माले जी के दूसरा संभाजी बड़े भाई थे, ठीक है। इनका तो कुछ जिक्र हुआ नहीं है। फिर जाइए संभाजी के, हाँ यहाँ संभाजी के पुत्र साहू जी, साहू जी के बाद स्वतंत्र शासक आया, ठीक है। उत्तर सतारा शाहू जी और दक्षिण कोल्हापुर शिवाजी द्वितीय, इसके बाद राजा राम द्वितीय, ठीक है। ये सब तो उतना जानना नहीं, बस इनका थोड़ा वंशज देख लिए, जानना यहाँ से। मोडी लिपि का प्रयोग किसके लेखों में किया जाता है? मराठों के मोडी लिपि। सरन सरंजामी प्रथा का संबंध किससे है? मराठा भू राजस्व प्रथा से। मराठा साम्राज्य में शिवाजी के प्रशासन में मंत्रिपरिषद को अष्टप्रधान नाम से जाना जाता है। शिवाजी ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की? रायगढ़ में। शिवाजी के अधीन अष्टप्रधान के सभी पद न तो अस्थायी थे और न ही वंशानुगत, बल्कि वह राजा की इच्छा पर थे।
तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध पेशवा ने इसके सामने, पेशवा ने इसके सामने किसके सामने समर्पण किया था? John McClellan, John Mac Malcolm, John Malcolm के। पानीपत का तृतीय युद्ध मराठा और अफगान शासक अहमद शाह अब्दाली के मध्य वर्ष सत्रह सौ इकसठ में लड़ा गया, जिसमें मराठों का पराजय हुआ। कौन हारे थे? मराठा। कब हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में। कहाँ पे हुआ था? पानीपत का तृतीय युद्ध। किसके किसके बीच? मराठा अफगान शासक के बीच, शासक अहमद शाह अब्दाली के बीच। वर्ष सत्रह सौ से आगे मुगल साम्राज्य के विरुद्ध संघर्ष का नेतृत्व किस मराठा संरक्षिका ने किया था? ताराबाई ने। किसने किया था? ताराबाई ने। संभाजी के पश्चात मराठा शासन को किसने सरल और कारगर बनाया? बालाजी विश्वनाथ ने। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथ में, हाथों में था? ताराबाई के। बीजापुर के सुल्तान ने अफजल खां नामक सरदार को वर्ष सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को बंदी बनाने के लिए भेजा था, परंतु शिवाजी ने इसे ही शिविर इसकी इसे ही शिविर में जाकर इसकी हत्या कर दी। शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? सलाहर, सालहर और सलहेर। शिवाजी के अष्टप्रधान मंत्री विभाग, मजुमदार अमात्य यह वित्त मंत्री था। सुमंत या दबीर विदेश विभाग दरबारी शिष्टाचार। सुरुनवीस या चिटनीस सचिव पत्राचार विभाग। पेशवा प्रधानमंत्री अष्टप्रधान का प्रमुख, अष्टप्रधान का प्रमुख जो समस्त सॉरी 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 अष्टप्रधान अष्टप्रधान का प्रमुख जो समग्र प्रशासन का निरीक्षण करता था यह नागरिक और सैनिक मामलों का सर्वोच्च अधिकारी था। वाकिया नवीस मंत्री यह आधुनिक गृह मंत्री के समान था। न्यायाधीश अन्याय अन्याय विभाग, सेनापति या सर ए नौबत सेना का प्रधान, पंडित राव धर्म और दान विभाग।
मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? मुहम्मद शाह रंगीला। औरंगज़ेब को अंग्रेज़ों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा किस मुगल सम्राट ने प्रदान किया था? फारूक सियर ने। कश्मीर के शासन जैन उल आबदीन ने सर्वप्रथम जजिया कर समाप्त किया था। इसे कश्मीर अकबर भी कहा जाता है। कश्मीर अकबर भी कहा जाता है। किस स्थान को भारत का सिराज कहा जाता है? जौनपुर को। सिर ए अकबर महान रहस्य की रचना किसने की थी? दारा शिकोह ने। हैदराबाद के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक कौन था? चिनकिलिच चिनकिलिच खां। नादिर शाह के आक्रमण के समय मुगल शासक कौन था? मुहम्मद शाह। मुहम्मद शाह के शासनकाल में हिजड़ों तथा महिलाओं के एक वर्ग का राजकाज में सर्वाधिक प्रभुत्व था। बहमनी राज्य की स्थापना किसने की थी? हसन हसन गंगू ने सत्रह सौ सैंतालीस में। मुगल काल में किस बंदरगाह को बाब उल मक्का मक्का द्वार कहा जाता था? सूरत बंदरगाह। हितोपदेश का फारसी अनुवाद किसने करा था? ताजुल माली ने। जय सिंह जय सिंह द्वितीय ने दिल्ली में खगोल वेधशाला का निर्माण कराया, जिसे वर्तमान में जंतर मंतर कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा गुंबद कौन सा है? गोल गुंबद है बीजापुर में। मुस्लिम शासकों ने कि, किसे इसकी प्रजा जगत गुरु कह कहकर पुकारती थी? इब्राहिम शाह द्वितीय को। अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह ज़फ़र द्वितीय के पिता का नाम अकबर शाह द्वितीय था। वज़ीर गाजीउद्दीन ने दिल्ली में मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को प्रवेश नहीं करने दिया था। सिखों के चौथे गुरु संत रामदास ने अकबर द्वारा दी गई 500 बीघा ज़मीन पर अमृतसर अमृतसर नगर की स्थापना की थी। मुगलों ने नौरोज का त्यौहार किस, किससे ग्रहण किया था? पारसियों से। प्रत्येक वर्ष कृषि की जान, जाने वाली उपज भूमि की भूमि को क्या कहा जाता था? पोलज। सिखों के दस गुरु गुरु और कालवर्ष और प्रमुख उपाधि। नानक चौदह सौ सिक्सटी नाइन से पंद्रह सौ थर्टी नाइन तक, चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस तक। सिख धर्म की स्थापना किसने की? गुरु नानक। अंगद द्वितीय थे पंद्रह सौ उनतालीस से पंद्रह सौ बावन। गुरुमुखी लिपि के जनक कौन थे? अंगद।
तीसरे अमरदास पंद्रह सौ बावन से पंद्रह सौ चौहत्तर सिख धर्म के प्रचार हेतु बाईस गद्दियों की स्थापना और विवाह पद्धति लवन का प्रचलन किया। रामदास चौथे गुरु थे, पंद्रह सौ चौहत्तर से पंद्रह सौ इक्यासी में अमृतसर की स्थापना की थी रामदास। अर्जुन सिंह पंद्रह सौ इक्यासी से सोलह सौ छः गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन अमृतसर में हर मंदिर साहिब स्वर्ण मंदिर का निर्माण इन्हीं, इन्हें जहांगीर ने फांसी दी थी। किसको? अर्जुन सिंह को। हरगोबिंद सिंह हरगोबिंद सिंह 1606 से 1645 तक अकाल तख्त की स्थापना तथा सिखों की एक योद्धा जाति में प्रशिक्षित किया। हर राय सातवें थे सोलह सौ पैंतालीस सोलह सौ इकसठ मुगलों के उत्तराधिकारी उत्तराधिकार युद्ध में भाग लिया। वो अपने पुत्र राम राय को मुगल दरबार में भेजा। हरकिशन सोलह सौ इकसठ से चौंसठ अल्पवयस्क अवस्था में मृत्यु। तेग बहादुर सिंह सोलह सौ चौंसठ सोलह सौ पचहत्तर औरंगज़ेब द्वारा फांसी दी गई। गुरु गोविंद सिंह को सोलह सौ पचहत्तर से सोलह सौ आठ ये सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे। इनका जन्म पटना सोलह सौ छाछठ ईस्वी में हुआ था। इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी और खालसा पंथ की स्थापना सिखों के लिए पाँच कगार, केस, कंघा, कृपाण, कच्छा एवं कड़ा अनिवार्य किए। गुरु पद की समाप्ति की तथा गुरु ग्रंथ साहिब को ही गुरु घोषित किया। इस तरह हमारा ये लेक्चर समाप्त होता है।